बिहार के गया में प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी की माता हीरा बैन के निधन के बाद बुद्वार को स्राद करम के तहत ब्रह्मभोज का आयोजन किया गया इसमें काफी संख्या में ब्रामन ब्रह्मवोज के लिए उपस्तित हुए जिनकी संख्या 500 के करीब रही वही सैंक्रो परिवार के लोग ब्रह्मवोज में शामिल हुए इस ब्रह्मवोज में वजीरगंश की भाशपाव विरेंद्र सिंग के अलावे सैंकुनेता कारेकरता और ग्रामिन शामिल हुए गया कि रसलपूर में या ब्रह्मवोज का आयोजित हुआ प्यम नरेंद्र मोदी की मा की ब्रह्मवोज कारे करम को लेकर लोगों को पहले ही आमंत्रित किया गया था और ब्रहभोज का आयोजन किया गया इसके दोरान प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी की मा हीरा बेंड के चित्र पर पुषपांचली अर्पित की गई इसे लेकर हमारे चित्र मे इस तरह का आयोजन बहा दलित महिला फोटो देवी के दौरा किया गया है जो काफी खुशी की बात है और एक अलग तरह का संदीश भी चाता है वहीं जोरान उपस्तित मंजय सिंग रामदिप सिंग ने बताया कि पूरे विधी विधान की साथ ब्रह्मभोज कारिकरम का आयोजित हुआ इसमें ब्रह्मन भोज का भी आयोजन हुआ सैंक्रो की संक्या में ब्रह्मन शामिल हुए वहीं अने लोग भी ब्रह्मभोज में शामिल हुए देश तो हैं ही बिदेशों में उन्होंने जो कार्ज किये हैं जो बिदेशों में मान समान बढ़ाए हैं देश का इसके लिए एक आत्मा में उग्र पैदा हुआ कि उनके माता जी ऐसा माता जी है जो ऐसा पुत्र को जनम दिये जो हमारे देश को बीदेशों में जो है से बहुत नाम किये इसके लिए हम लोग को लगा कि नहीं माता जी को सांती के लिए कि इसमें पूरा यहां पर कि यहां जो है मानपुर फटर्खड तो ही बजिरिगंद के लोग है अगल वगल कि यतना भी गरीब गुर्वा जतना लोग है गरीब गुर्वा इसके अलावे भी हैं यह लोग दखिया सबाइन के परसाथ गरहन करेंगे आए इंको आसीरबाद देंगे इनका जीवन जो है आत्मा जो है से खुशी में रहे हैं अज के दिन चूना नहीं गया आज परधान मंत्री जी का माता जी का सराथ कार्श्क्रम है रसलपूर हाइस्पूल मैदान में और हमारे पूर्व जिला पारसत फोटो देवी मांजी हैं महादलित परिवार से आते हैं और इन्हों ने कहा कि हम आज प्रधान मंत्री जी का माँ का स्राध करेंगे और हमन अभी समाप्थ हुआ है पंडी जी का भोज होगा और उसके बाद और लोग भी खाएंगे यही कार्स्क्रम है और आज हम भाजपा में भारतिये जन्ता पाटी में हम लोर फोटो देवी भारतिये जन्ता पाटी में पूर्व जिला पारसर फोटो देवी सामिल हो रहे हैं एकाथ सो आदमी ते साथ महां दली ते साथ होटो दवी जिन्दाबाद गाउं के लिए कैसे चलते हैं कि हम देश परदेश के रहने वाले मंत्री जी है सामिल कर रहे हैं भाजपा पार्टी में सामिल होने का क्या हुदेश है भाजपा पार्टी हमको बहुत बढ़ान पढ़ियां लगता है चर्चा में एक बात और आ रही है कि शायद टिकट के दावेदारी भी करेंगे आप गया से जितंदर कुमार की रिपोर्ट